Geo Guruji class में आपका स्वागत है। मैं rohitsharma. देखिए, हमारी जो नेक्स्ट क्लास है, ये क्लास है सेकंड बुक की 11th class, जिसका नाम है भारत भौतिक पर्यावरण। देखिए बुक सेकंड, पिछले वीडियो में हमने बुक फर्स्ट के बारे में पढ़ा था। हमारी बुक जो फर्स्ट थी वो आपके भौतिक भूगोल के जो मूल सिद्धांत है उस बुक के पाठ्यक्रम मतलब Syllabus के बारे में अध्ययन किया था। ये हमारी सेकंड बुक है 11th class की ही, और इस Ncert कोर्स की जो सेकंड बुक है उस बुक का नाम है भारत भौतिक पर्यावरण। देखिए भारत भौतिक पर्यावरण जो है इसके अंदर, इस बुक के अंदर जो Syllabus की बात करें तो इसमें कुल 4 इकाइयों के अंदर ये पूरी लेसन बुक आपकी बटी हुई है। फर्स्ट इकाई जो कि आपकी प्रस्तावना से है, पहली इकाई की बात करते हैं हम, इकाई फर्स्ट, और फर्स्ट इकाई का नाम है प्रस्तावना। प्रस्तावना को कहते हैं इंग्लिश में इंट्रोडक्शन। देखिए इंट्रोडक्शन जो है, हम बात करते हैं लेसन नंबर पहले, इकाई फर्स्ट, और उसका पहला जो लेसन है उस लेसन का नाम है भारत की स्थिति। भारत की स्थिति। देखिए लेसन नंबर जो पहला है जिसके अंदर हम किन चीजों का अध्ययन करेंगे, वो टॉपिक कौन कौन से होंगे। इस लेसन नंबर फर्स्ट जो कि भारत की स्थिति से संबंधित है, मतलब भारत का वर्णन होगा, भारत की स्थिति कैसी है, विश्व के अंदर भारत का स्थान किस प्रकार से बटा हुआ है, हमारे भारत के आंतरिक संबंध कैसे हैं, भारत की स्थिति कैसी है। अब भारत की स्थिति के बारे में आपको पता होना चाहिए, जब हम छोटी क्लासों में या फिर कई जगह हम पढ़ते हैं कि भारत कितने एरिया में फैला हुआ है, तो हमें उसे डिग्री में, मिनट के अंदर, सेकंड में विभाजित करते हैं। जैसे कि आपने अक्षांत और देशांतर रेखाओं के अंदर इसको बांटा गया। जैसे कि मैं बता रहा हूं आपको, जैसे अपन ने भारत की स्थिति को पढ़ा है 8 डिग्री 4 मिनट। देखिए ये जो ऊपर का निशान है ये मिनट को प्रदर्शित करता है, ठीक है। 8 डिग्री 4 मिनट उत्तर से, ठीक है, 8 डिग्री 4 मिनट उत्तर से 37 डिग्री 6 मिनट उत्तर, और ये है अक्षांश की बात चल रही है, ठीक है। आपकी जो अक्षांश रेखा है, इस अक्षांश रेखा में 8 डिग्री 4 मिनट उत्तर से 37 डिग्री 6 मिनट उत्तर अक्षांश के बीच में, और दूसरा जो देशांतर रेखा के अंतर्गत है 68 डिग्री, ठीक है, 68 डिग्री 68 डिग्री 7 मिनट पूर्व से, ठीक है, 68 डिग्री 7 मिनट पूर्व से 97 डिग्री 25 मिनट, ठीक है, पूर्व, ठीक है। और ये है देशांतर रेखा, मतलब भारत की जो स्थिति है वो इस दायरे में आती है, ठीक है। इसके अलावा इस लेसन में हम किन चीजों का अध्ययन करेंगे, जैसे कि हमारे भारत की किलोमीटर, मतलब उत्तर से दक्षिण कितना किलोमीटर तक फैला हुआ है और पूर्व से पश्चिम कितना किलोमीटर तक फैला हुआ है। उदाहरण के तौर पे मैंने आप पढ़ा होगा, जैसे कि उत्तर से दक्षिण 3214 किलोमीटर और पूर्व से पश्चिम आपका 2933 किलोमीटर के दायरे में आपका भारत फैला हुआ है। इसके अलावा इस लेसन के अंदर हम कर्क रेखा का अध्ययन करेंगे। कर्क रेखा किन किन राज्यों से गुजरती है, जैसे कि 8 राज्यों से गुजरती है, कौन कौन से राज्य होंगे इसके बारे में अध्ययन करेंगे। हमारे भारत में कितने राज्य हैं, उनके आकार, हमारे देश के पड़ोसी जो देश है उसका वर्णन भी हम इस लेसन नंबर पहले भारत की स्थिति के अंतर्गत करेंगे। ये तो बात होती है अपनी फर्स्ट इकाई जो कि प्रस्तावना को, इंट्रोडक्शन को प्रस्तुत करेगा, जो कि भारत की है। इसके बाद में इकाई आती है सेकंड। देखिए सेकंड इकाई जो है वो है भू आकृति विज्ञान, लैंड डायग्राम साइंस, ठीक है। लैंड डायग्राम साइंस मतलब भू आकृतिक विज्ञान, ठीक है। ये आपका सेकंड इकाई है, भू आकृति विज्ञान। देखिए भू आकृति विज्ञान जो है इस इकाई के अंदर दो लेसन आएंगे। लेसन नंबर 2, ठीक है। लेसन नंबर 2 का नाम होगा संरचना तथा भू आकृतिक विज्ञान, संरचना एवं भू आकृति विज्ञान, ठीक है। संरचना मतलब स्ट्रक्चर, आपका स्ट्रक्चर कैसा है, किसका, लैंड डायग्राम साइंस का, ठीक है। आपकी जो भू आकृति है और भू आकृति के साथ में इसकी संरचना कैसी है। अब इसके अंतर्गत किन किन चीजों का अध्ययन होगा इस लेसन में हम पढ़ेंगे। पहली बात करें संरचना की, तो संरचना के अंदर जैसे कि प्रायद्वीपीय खंड जो होते हैं, भाग, प्रायद्वीपीय भाग है, हिमालय पर्वत है, सिंधु गंगा ब्रह्मपुत्र के मैदान है, ये सब संरचना के अंतर्गत आते हैं। हम बात करते हैं भू आकृति की। भू आकृति के बारे में हम पढ़ेंगे जैसे कि उत्तर पर्वतीय प्रदेश है, उत्तर का विशाल मैदान है, प्रायद्वीपीय पठार है, मरुस्थल है, तटीय क्षेत्र है और इसके अलावा द्वीप समूह आपके इस भू आकृति विज्ञान के अंतर्गत हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये आपका जो लेसन है संरचना एवं भू आकृति विज्ञान, ये हमारे भारत की जो दशा है धरातल की, उस धरातल के बारे में ये लेसन हमको अध्ययन करके बताएगा, ठीक है। इसके बाद में आता है लेसन नंबर 3।
सेकंड इकाई में तीसरा लेसन, और इकाई का लेसन का नाम है अपवाह तंत्र। अपवाह तंत्र क्या होता है? अपवाह तंत्र का मतलब होता है ड्रेनेज सिस्टम। ड्रेनेज सिस्टम का मतलब क्या है? मतलब आपके भारत के अंदर, ठीक है, और भारत के अंदर जो नदियों का जाल है, ठीक है, इस नदियों के जाल के बारे में ये लेसन हमें बताएगा। ड्रेनेज सिस्टम बोलते हैं इसको। अब इसमें क्या क्या चीजों को, क्या क्या चीज पढ़ेंगे इसके अंदर, जैसे कि अपवाह किसे कहते हैं, जिसके अंदर अपवाह की परिभाषा पढ़ेंगे, ठीक है ना, अपवाह क्या होता है, ठीक है। इसके अलावा जल ग्रहण क्षेत्र किसे कहते हैं, अपवाह द्रोणी क्षेत्र किसे कहते हैं, नदी द्रोणी क्षेत्र क्या होता है, ठीक है। और इसके अलावा भारत की जो नदियां हैं बहती हुई, उसका जल का विसर्जन कहाँ पर होता है, जैसे कि बंगाल की खाड़ी है, ठीक है, अरब सागर वाला क्षेत्र है, यहाँ पर पूरे भारत की नदियां जाकर विसर्जित होती है, नदियों का पानी वहां पर गिरता है, ठीक है। और इस अपवाह तंत्र के अंतर्गत हम भारत के अपवाह तंत्र के अंदर आपको डिवाइडेशन भी करके बताएंगे, जैसे कि भारत का अपवाह तंत्र दो भागों में बांटा गया है, जैसे कि एक भाग है हिमालय अपवाह तंत्र और दूसरा है प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र, ठीक है। ये दो अपवाह तंत्र आपके भारत के अपवाह तंत्र के अंतर्गत आता है। अब हिमालय अपवाह तंत्र में वो नदियों का वर्णन करेंगे जो हिमालय से निकलती है, ठीक है, और प्रायद्वीपीय नदियों के बारे में पढ़ेंगे, कौन कौन सी नदियां प्रायद्वीपीय क्षेत्र के अंतर्गत आती है। जैसे हिमालय अपवाह तंत्र, जैसे कि गंगा नदी है, सिंधु नदी है, ब्रह्मपुत्र नदी है, इसका वर्णन करेंगे। प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र के अंदर आपकी कई नदियां आती है, जैसे कि आपके महानदी है, ठीक है, गोदावरी है, कृष्णा है, कावेरी है, आपकी नर्मदा है, तापी है। ये कुछ नदियां ऐसी है जो कि प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र के अंतर्गत आता है। इसके अलावा अपवाह तंत्र में हम ये भी पढ़ेंगे कि पूर्व से और पश्चिम से बहने वाली कई नदियां, इन नदियों के अलावा भी कई नदियां हैं, छोटी बड़ी नदियां हैं, और इन्हीं नदियों से इतनी बड़ी नदियों का निर्माण होता है। जो हमारी बड़ी बड़ी नदियां होती है, ये छोटी छोटी नदियां जो होती है पूर्व से पश्चिम में बहने वाली, ये कुछ सहायक नदियां हैं। इन नदियों के बारे में भी हम इसके अंतर्गत पढ़ेंगे। इसके अलावा नदी का बहाव की जो प्रवृत्ति होती है, हमेशा नदी ढाल के अंतर्गत बहती है, ठीक है, तो उस प्रवृत्ति को भी हम इस अपवाह तंत्र के अंतर्गत पढ़ेंगे, ठीक है। इसके अलावा आपका अगला जो आता है टॉपिक, इकाई थर्ड। देखिए इकाई थर्ड जो है, ये इकाई का नाम है जलवायु, वनस्पति और मृदा। जलवायु, वनस्पति और मृदा, मतलब जलवायु मतलब क्लाइमेट, ठीक है, वनस्पति मतलब प्लांट्स, ठीक है, और इस वनस्पति में हम फॉरेस्ट, जो इंडियन फॉरेस्ट है उसका वर्णन करेंगे, और सॉल्स मतलब मृदा, ठीक है। अब ये जो तीन लेसन, मतलब इकाई थर्ड में ये तीन लेसन का वर्णन है, ठीक है। लेसन नंबर 4 आपका क्लाइमेट से संबंधित है, जलवायु। देखिए क्लाइमेट मतलब इसमें क्या क्या चीजें आती है, इसमें आती है तापमान जिसे हम टेम्परेचर कहते हैं, दाब मतलब प्रेशर, और इसके अलावा पवन मतलब एयर। इन तीनों चीजों का अध्ययन हम जलवायु के अंतर्गत करेंगे। इसके अलावा आपकी जलवायु की विविधता कैसी है, ठीक है, आपका क्लाइमेट जो डिफरेंट होता है, कई जगह अलग होता है, किसी दूसरे स्थान पे जाते हैं तो अलग होता है, तो एक जलवायु की विविधताएं कौन कौन सी है, इसका अध्ययन इस जलवायु के अंतर्गत इस लेसन में पढ़ेंगे। इसके अलावा आपके जलवायु को प्रभावित करने वाले जो कारक होते हैं, जलवायु को प्रभावित करने वाले कारक, जलवायु को प्रभावित करने वाले कारक, जैसे कि कौन कौन से कारक हैं, जैसे कि आपके अक्षांश की स्थिति होती है, हिमालय पर्वत की स्थिति है, जल स्थल की स्थिति है, वितरण है, और आपके समुद्र से दूरी है, समुद्र तल से ऊंचाई है, ऐसी कई चीजें जो है आपके जलवायु को प्रभावित करती है। इसके अलावा इसमें हम आपकी ऋतुओं के बारे में अध्ययन करेंगे, जिसमें ग्रीष्म और शीत ऋतु, इसकी क्रियाविधि जो होती है, इसका अध्ययन भी हम इस जलवायु वाले टॉपिक के अंतर्गत करेंगे। इसके अलावा आपके भारत का जो मानसून की जो प्रकृति है, प्रवृत्ति है, उसका अध्ययन इसमें करेंगे। ITCZ और अल नीनो, ये कुछ ऐसी परिभाषाएं हैं, ठीक है, इनका अध्ययन भी हम इसके अंतर्गत करेंगे। मानसून का आरंभ होना, किस प्रकार से भारत में मानसून आरंभ होता है, भारत में मानसून किधर से आता है, इसका अध्ययन भी इस लेसन में जलवायु के अंतर्गत हम करेंगे। इसके अलावा मानसून का विच्छेदन, ठीक है, मानसून का विच्छेदन क्या होता है? मानसून का विच्छेदन होता है एक बार मानसून प्रारंभ हो जाए और कुछ दिनों का गैप लग जाए, ठीक है, जैसे मान लीजिए मानसून आ गया और 7 दिन तक फिर मानसून गायब हो गया, तो उसे बोलते हैं विच्छेदन। मानसून का निर्वर्तन मतलब मानसून का लौटना। ऐसी कई चीजों का अध्ययन इसके अंतर्गत करेंगे। कुल मिला के मानसून, जलवायु, इन सभी चीजों की विशेषताओं का वर्णन हम इस जलवायु वाले टॉपिक में करेंगे। इसके अलावा हमारे जलवायु प्रदेश जो होते हैं, आपने पढ़ा होगा, उष्ण कटिबंधीय, शीत कटिबंधीय, ठीक है, उपोष्ण कटिबंधीय, अतिशीत कटिबंधीय, ऐसी कई चीजें, कई आपके प्रदेश होते हैं, उन प्रदेशों का अध्ययन कोपेन के द्वारा, ठीक है, कोपेन व्यक्ति का नाम है, उस कोपेन के भूगोलवेत्ता, उसके द्वारा जिस प्रकार से आपके जलवायु के प्रदेशों को विभाजित किया है, उसने किस प्रकार से विभाजित किया, उसका अध्ययन भी इस जलवायु वाले टॉपिक के अंतर्गत हम करेंगे, ठीक है। तो ये कुछ ऐसी चीजें हैं जलवायु से संबंधित जो हम इसके अंदर पढ़ेंगे। लेसन नंबर 5 जो है ये आपका है किससे संबंधित, वनस्पति। वनस्पति मतलब आपका जो प्लांट्स है, मतलब इंडियन फॉरेस्ट। इंडियन फॉरेस्ट का तात्पर्य वनों के प्रकार। हमारे भारत के अंदर वनों को कितने भागों में बांटा गया है, जैसे कि आपका सदाबहार वन पढ़ा होगा, ठीक है, पर्णपाती वन, ठीक है, मरुस्थलीय वन, ठीक है, ऐसे कई वन है, ठीक है, कांटेदार वन, अनुपवन, कांटेदार वन, अनुप वन, ऐसे कई वनों का वर्णन हमारे इंडियन फॉरेस्ट मतलब वनस्पति के टॉपिक के अंदर लेसन नंबर 5 में हम इन वनों का वर्णन करेंगे। ठीक है, इसके अलावा इसी वन वाले टॉपिक में इसमें जीव मंडल निचय, जहां पर वनस्पति को सुरक्षित रखने के लिए ऐसे मंडलों का निर्माण किया, जिसके अंदर आपने सुना होगा जैसे कि नीलगिरी, ठीक है, नंदा देवी, सुंदरवन क्षेत्र, मन्नार की खाड़ी, ऐसे तो कई है आपके जीवमंडल नीचे, लेकिन मुख्यतः आपके इस बुक के अंदर नीलगिरी, नंदा देवी, सुंदरवन और आपके मन्नार की खाड़ी जो कि जीवमंडल नीचे की श्रेणी में आते हैं। इस मंडल नीचे का मतलब होता है वनस्पति जीव जंतुओं को सुरक्षित करने के लिए ऐसे मंडलों का निर्माण किया। इसका विस्तृत वर्णन हम इस लेसन नंबर 5 वनस्पति के अंतर्गत करेंगे। ठीक है, लेसन नंबर 6, ये टॉपिक है मृदा का, सॉइल्स। देखिए मृदा कितने प्रकार की होती है। मृदा आपकी काली होती है, लाल मिट्टी होती है, लेटराइट मिट्टी होती है, बलुई मिट्टी होती है, ठीक है, पीली मिट्टी होती है। कई प्रकार की मिट्टियों का वर्णन हम इस मृदा वाले टॉपिक में करेंगे। मृदा की परिभाषा और इसके अलावा मृदा के प्रकार, मृदा का निर्माण किस प्रकार से हुआ है, इन सभी चीजों का अध्ययन हम इस लेसन नंबर 6 के अंदर मृदा जो लेसन का नाम है इसके अंतर्गत अध्ययन करेंगे। इसके बाद में आता है इकाई 4, इसमें लेसन नंबर 7 इसमें आएगा। लेसन नंबर जो 7 है वो है प्राकृतिक संकट। प्राकृतिक संकट या कह सकते हो आपदाएं। प्राकृतिक संकट का मतलब होता है, आप कह सकते हो डिजास्टर। डिजास्टर मतलब आपके आपदाएं, प्राकृतिक आपका जो नेचर है, ठीक है, इस नेचर में होने वाले संकट या डिजास्टर, जो आपदाएं होती है। अब आपदाएं कौन सी होती है, जैसे कि बाढ़ आना, सूखा, ठीक है, भूस्खलन, ठीक है, भूकंप, ऐसी कई आपदाएं जो है, सुनामी, ऐसी कई आपदाएं जो होती है वो आपके उसे आपदाएं कहेंगे। और इस आपदाओं की परिभाषा, आपदाओं से होने वाले परिवर्तन, होने वाले प्रभाव, किस तरीके से आपदाओं से बचना चाहिए, उसके कई सॉल्यूशन, ऐसी कई चीजों का अध्ययन हम इस लेसन नंबर 7 में प्राकृतिक संकट व आपदाओं के अंतर्गत करेंगे। तो ये कुल आपके 7 लेसन जो है आपके इसके अंतर्गत आएंगे, जो कि भारत भौतिक पर्यावरण से संबंधित है। ये मैंने आपको पाठ्यक्रम बताया कि इसमें लेसन नंबर क्या बताएगा, ये lesson second, lesson third, fourth, fifth, six, 7, ये लेसन हमें किस प्रकार से किन किन चीज़ों का अध्ययन किस प्रकार से करवाएगा। तो ये हम जब हम इस बुक को प्रारंभ करेंगे, चालू करेंगे, तो तब हम एक एक लेसन को लेके इसका वर्णन करेंगे। इस टॉपिक में इतना ही, इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम आपकी 12th class जो है उसके बुकों का पाठ्यक्रम Syllabus के बारे में बात करेंगे, चर्चा करेंगे। उसी को उस 12वीं जो आपकी बुक है उसमें जो पाठ्यक्रम है उसको भी हम इसी प्रकार से लेसन वो बुक फर्स्ट और बुक सेकंड, इसको इसी तरीके से उसका वर्णन करेंगे। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।